नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, कुछ समय पहले इलेक्शन कमीशन ने वर्किंग ग्रुप्स बनाए थे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर रिकमेंडेशंस देने के लिए, और हाल ही में कुछ जो रिकमेंडेशंस दी गई उनको पब्लिक डोमेन में रिलीज किया गया कि इलेक्शन कमीशन इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लाने के लिए इन पॉइंट्स पर काम कर रहा है। देखो, वैसे तो हमारे देश में इलेक्टोरल डेमोक्रेसी की जो जड़ें हैं काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं, लेकिन कहीं-कहीं अनहेल्दी पैटर्न भी इमर्ज होके आता है। वैसे तो वेस्टर्न कंट्रीज में वोटर का जो पार्टिसिपेशन है काफ़ी कम रहता है, और इसके अपेक्षाकृत इंडिया में गरीब लोग बढ़ चढ़ के इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करते हैं, वोटिंग परसेंटेज अच्छा खासा रहता है। लेकिन देखो, प्रॉब्लम ये है पिछले कुछ समय में ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स लोकसभा इलेक्शंस में या फिर विधानसभा इलेक्शंस में जीत के आते हैं वो काफ़ी अमीर होते हैं और उनके खिलाफ काफ़ी क्रिमिनल केसेस भी चल रहे होते हैं। इलेक्शंस हमारे देश में बहुत ज़्यादा महंगे हो चुके हैं, सिर्फ अमीर कैंडिडेट्स ही इलेक्शन जीत पाते हैं। मतलब जनरलाइज नहीं कर सकते, लेकिन ये जरूर कह सकते हैं कि ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स इलेक्शन जीतते हैं उनके पास अच्छा खासा पैसा होता है। गरीब आदमी के लिए इलेक्शन जीतना आज के समय में बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और इवन पॉलिटिकल पार्टीज जब टिकट देती हैं किसी पर्सन को तो ये भी देखा जाता है कि उस पर्सन के पास पैसा कितना है, इलेक्शन में कितना पैसा वो कैंडिडेट खर्च कर सकता है। वैसे तो देखो, इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन एक्सपेंसेस में ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए काफ़ी सारे कदम उठाए हैं और रिस्ट्रिक्शंस भी लगाई हैं। जैसे एक कैंडिडेट लोकसभा इलेक्शन में 70 लाख से ज़्यादा पैसा नहीं खर्च कर सकता चुनाव प्रचार में, और असेंबली इलेक्शन में ये जो लिमिट है वो है 28 लाख। बट इसके बावजूद जब इलेक्शन के रिजल्ट आते हैं तो कैंडिडेट को प्रायोरिटी नहीं दी जाती, पार्टी का जो चेहरा होता है उसे तवज्जो दी जाती है। फॉर एग्जाम्पल राहुल गांधी, अरविंद केजरीवाल, नरेंद्र मोदी, इनकी वजह से इलेक्शन जीता गया है या फिर पार्टी को तवज्जो दी जाती है, लेकिन कैंडिडेट जो हैं इस रेस में पिछड़ जाते हैं। काफ़ी बार तो ऐसा होता है काफ़ी कैपेबल कैंडिडेट जिनके क्रेडेंशियल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और लगता है कि ये जनता को ज़्यादा बेहतर ढंग से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन वो कैंडिडेट इलेक्शन हार जाते हैं, जबकि दूसरी तरफ अमीर कैंडिडेट्स जिनके कोई क्रेडेंशियल नहीं होते वो इलेक्शन जीत जाते हैं।
तो इस पूरी सिचुएशन को देखते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने वर्किंग ग्रुप्स गठित किए थे इलेक्ट्रोल रिफॉर्म्स से संबंधित रिकमेंडेशंस देने के लिए, और कुछ पॉइंट्स जिन पर इलेक्शन कमीशन अभी विचार कर रहा है वो इस प्रकार से हैं। पार्टियों के द्वारा जो पैसा खर्च किया जाता है चुनाव प्रचार में, इसके ऊपर भी कैप लगाया जाए। देखो, ध्यान देने वाली बात यह है, एक कैंडिडेट के द्वारा चुनाव प्रचार में कितना पैसा खर्च किया जाता है इसके ऊपर लिमिट है जो हमने डिस्कस की, 70 लाख 28 लाख। बट किसी पार्टी के द्वारा, बीजेपी, कांग्रेस, आप पार्टी, इनके द्वारा कितना पैसा खर्च किया जा सकता है उस पर कोई लिमिट नहीं है। मतलब कैंडिडेट्स के ऊपर लिमिट है कितना पैसा खर्च किया जा सकता है, लेकिन कोई पार्टी कितना पैसा खर्च कर सकती है इसके ऊपर लिमिट नहीं है। तो बहुत सारा पैसा देखो ऐसा होता है कि वो पार्टी के फंड में डाल दिया जाता है कि ये काम पार्टी ने करवाया है, कोई रैली ऑर्गेनाइज करवाई है वो पार्टी ने करवाई है। तो इस वजह से आसानी से जो कैंडिडेट्स हैं वो लिमिट को अवॉइड कर पाते हैं। नेक्स्ट रिकमेंडेशन, देखो एक चीज आपको पता है, चुनाव खत्म होने से 48 घंटे पहले चुनाव प्रचार बंद हो जाता है। मान लीजिए किसी स्टेट में 14 मार्च को इलेक्शन है तो आज यानी 12 मार्च 5 बजे तक चुनाव प्रचार हो सकता है, उसके बाद चुनाव प्रचार पर रोक लग जाती है। बट देखो ये रोक प्रिंट मीडिया पर और सोशल मीडिया पर लागू नहीं होती। आपने देखा होगा अक्सर वोटिंग वाले दिन भी न्यूज़पेपर्स में बड़े-बड़े एडवर्टाइजमेंट्स आते हैं और लीडर्स के द्वारा अपने पक्ष में वोट देने का आह्वान किया जाता है। बट इलेक्शन कमीशन अब विचार कर रहा है कि इस साइलेंट पीरियड में इवन प्रिंट मीडिया में और सोशल मीडिया में भी किसी प्रकार का कोई प्रचार ना हो। आर्टिकल में कहा जाता है कि देखो सोशल मीडिया पर कंट्रोल करना इलेक्शन कमीशन के लिए आसान नहीं होगा, क्योंकि इतने सारे वर्कर्स, इतने सारे लीडर्स सोशल मीडिया प्रोफाइल पर कुछ कुछ डालेंगे, सबको रेगुलेट करना आसान नहीं होगा। हाँ, प्रिंट मीडिया पर यह रोक लगाई जा सकती है कि साइलेंट पीरियड में यानी अंतिम 48 घंटों में कोई प्रचार ना हो। इसके बाद तीसरी रिकमेंडेशन ये है, इलेक्शन कमीशन नए सेफ और सिक्योर वोटिंग मेथड्स इंट्रोड्यूस करेगा पूरी छानबीन करने के बाद। समझ गए? अभी तो देखो ईवीएम से वोटिंग होती है, इसके अलावा भी कुछ नए सेफ और सिक्योर वोटिंग मेथड्स इंट्रोड्यूस किए जाएँगे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। इस रिकमेंडेशन के जवाब में आर्टिकल में यह कहा जाता है, देखो ईवीएम अभी एक स्टैंड अलोन डिवाइस है, जो चिप होती है ईवीएम के अंदर उसे सिर्फ एक बार प्रोग्राम किया जा सकता है, नेटवर्क डिवाइस नहीं है ईवीएम, इसलिए हैक नहीं किया जा सकता ईवीएम को, और एडमिनिस्ट्रेटिव मैकेनिज्म भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। नया कोई method election commission of India के द्वारा इंट्रोड्यूस किया जाएगा, फॉर एग्जांपल कोई ऑनलाइन मेथड वोट करने के लिए इसमें नेटवर्क सिस्टम का इस्तेमाल हो सकता है, इसे इलेक्शन कमीशन को अवॉइड करना चाहिए। एक और आइडिया जिस पे इलेक्शन कमीशन अभी प्लान कर रहा है वो है Aadhaar linked remote voting system. मतलब आधार कार्ड की सहायता से आप रिमोट एरिया से वोट कर सको। इसका नमूना फिलहाल तैयार किया जा रहा है शायद आईआईटी मद्रास में। आर्टिकल में कहा जाता है ये देखो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाला हो सकता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारी रिपोर्ट्स, बहुत सारी खबरें आती रहती हैं कि जो जेन्युइन बेनिफिशरीज हैं वो भी स्कीम्स का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं आधार कार्ड की वजह से। बहुत बार बायोमेट्रिक जो वेरिफिकेशन होता है आधार कार्ड की सहायता से वो भी फेल हो जाता है। तो अगर Aadhaar linked remote voting system आता है तो पोलिंग में बहुत सारी गड़बड़ियां सामने आ सकती हैं। चौथा point, election commission of India voter ID के इलेक्ट्रॉनिक वर्जन पर काम कर रहा है। इससे वोटर्स के लिए काफ़ी सुविधा हो जाएगी। जैसे देखो आधार कार्ड का भी इलेक्ट्रॉनिक वर्जन होता है, उसी प्रकार से अगर इलेक्ट्रॉनिक वर्जन होगा वोटिंग आईडी कार्ड का तो वोटर्स के लिए ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होगा। दो चीज़ें लास्ट में बोली जाती हैं आर्टिकल में कि भैया आपने दो इश्यूज पर ध्यान नहीं दिया। एक तो पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा चुनाव प्रचार में वोटिंग से ठीक पहले वोट खरीदे जाते हैं, लोगों को रिश्वत दी जाती है, शराब बांटी जाती है, साड़ीज बांटी जाती हैं वोट खरीदने के लिए, वोटर्स को लुभाने के लिए, ताकि वो पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी या फिर कैंडिडेट के पक्ष में वोट करें। इस फेनोमेनन पर लगाम लगाने के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं आई है या फिर किसी बिंदु पर अभी इलेक्शन कमीशन के द्वारा विचार नहीं किया जा रहा है। दूसरा, हेट स्पीच, किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के खिलाफ या फिर ग्रुप के खिलाफ नफरत भरी स्पीच दे के कुछ कैंडिडेट्स, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज पोलराइजेशन की तरफ काम करती हैं कि वोटर्स को पोलराइज किया जा सके। तो ये जो सिचुएशन है ये समाज को बांट देती है, इससे वायलेंस भी काफी बार हो जाता है। जैसे एक बात बोली जा रही है कि दिल्ली इलेक्शन से पहले माहौल जो है काफी ज्यादा पोलराइज हो गया था, लोग डिवाइड हो गए थे धर्म के नाम पर, उसी का ये नतीजा था। मतलब ये एक फैक्टर रहा जिसकी वजह से दिल्ली में हाल ही में वायलेंस हुआ। तो हेट स्पीच पर लगाम लगाने के लिए भी इलेक्शन कमीशन ने कोई खास प्रपोजल नहीं सामने रखा है। ये दो इश्यूज हैं जिनको इलेक्शन कमीशन को एड्रेस करना चाहिए अगर इलेक्शन कमीशन इलेक्टोरल डेमोक्रेसी को हमारे देश में और ज़्यादा मजबूत बनाना चाहता है। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.